तो गाइस जब हम सुबह सो के उठते हैं तो जब भी हम गेट खोल के बाहर देखते हैं तो एक एक न दो बर्ड्स इस तरीके से आती है और जब भी मैं कभी भी रिकॉर्ड करने की कोशिश करती हूँ तो फुर्र से उड़ जाती है, बट आज थोड़ी सी कैप्चर हो गई, सो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अभी मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए चीला, वो भी हेल्दी चीला है ये। ये सूजी और गेहूं के आटे का है। मैंने इसमें गेहूं का आटा, सूजी, एक कटोरी गेहूं का मतलब हाफ कटोरी गेहूं का आटा एंड हाफ से हाफ कटोरी सूजी है वो ऐड किया है। नमक है, थोड़ी सी हरा धनिया है और थोड़ी सी हल्दी है। आप लाल मिर्ची भी डाल सकते हो अगर आपके बच्चे तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो। बस इसको घोल के रख लिया है पतला पतला, दस मिनट तक रेस्ट कराया है। उसके बाद आपको पैन को ग्रीस करना है और इस तरीके से फैला देना है पतला पतला, पूरा फैला देना, जाली सी बन जाएगी। लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है, अपने आप ही ये धीरे से निकल जाएगा। फर्स्ट चीला निकलने में थोड़ा सा दिक्कत करता है। एंड एक बात और, ये जो मेरा पैन है वो नॉन स्टिक है, इसलिए इस पर बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। तो मैंने इसे बनाया और जब इसको स्लो आंच में धीमे धीमे पकाएंगे तो सूजी की वजह से ये काफ़ी क्रिस्पी रहता है, लेकिन जैसे ये ठंडा हो जाएगा तो एकदम मखमल की तरीके से सॉफ्ट हो जाता है। काफ़ी टेस्टी बना हुआ था, बच्चों ने बड़े चाव से खाया सॉस के साथ में। तो बस दक्ष और आद्या के लिए बनाया, मैंने भी थोड़ा सा टेस्ट करके देखा था, अच्छा लगा था क्योंकि मैंने इसे फर्स्ट टाइम ट्राई किया था और अपने व्यूअर के साथ में भी शेयर कर रही हूँ। तो आप लोग भी बना सकते हो ऐसे ही, आप वेजीज डाल सकते हो अपनी मनपसंद। नेक्स्ट टाइम मैं वेजीज वाला बनाऊंगी, फ़िलहाल मैंने फर्स्ट टाइम ऐसा बनाया था। मैंने सोचा था कि शायद इतना पतला वाला जब मैं इसको डालूंगी तो ये उठेगा कि नहीं, तो काफ़ी डर था, लेकिन अच्छा बन गया। और नेक्स्ट टाइम मैं फिर से शेयर करूँगी आपसे वेजिटेबल वाला। और यहाँ पे आप इसे ग्रीन चटनी के साथ भी खा सकते हो, या फिर आपने मसाला बना रखा हो आलू का, उससे भी खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगेगा। मूंगफली की चटनी बना सकते हो, सांभर के साथ भी, भी खा सकते हो। हेल्दी डोसा है, बन के तैयार हो गया है, आप देख सकते हो कितना अच्छा बन रहा है। तो बस इस तरीके से मैंने सारे के सारे बना लिए थे, बच्चों को दे आई थी, बच्चे भी खा रहे थे। उसके बाद आ, मैंने मुझे और भी बहुत सारे काम थे आज, कपड़े धुलना वगैरह, तो वो सब मैंने किया। हस्बैंड जी है नहीं है, हस्बैंड जी के हैं ट्रेनिंग में, तो आज आ, वो है नहीं यहाँ पर। और आध्या को अभी मुझे हेयर ऑयलिंग करनी है तो वो करूँगी।
अरे यार ये क्या बन गया?
सही है, थोड़ा दूर कर हाथ अपना।
हाँ।
इतना आइटम दिखा दिया, हाथ दिख रहा है अरे यार अरे यार, ये तो हिल रहा है।
आइटम दिखा दिया। अच्छा।
हाँ हिल रहा है ये।
चलो। अब सही है?
हाँ मम्मा। अरे वाह, कितना बढ़िया आपने कर दिया।
क्या?
अरे यार यार जब आप जल्दी जल्दी करती हो तो ये ऐसे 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 होता है।
हम्म।
टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है ये, टेढ़ा मेढ़ा।
अच्छा।
ओए।
आपको मज़ा आ रहा है क्या?
हाँ।
कितना?
हाय फ्रेंड, नमस्ते, कहते हैं आप सब। अभी मम्मी मेरे लिए चोटी कर रही है क्योंकि जब मैम आती है तो ऐसे नहीं दिखना चाहिए, चोटी कर चाहिए। और दस इतना शरारती मुझे कूट कूट के चटनी बना देता है। तो आपको सामने दिख रहा होगा, इसलिए वही है। और अभी कुछ नहीं, बस ऐसा ही। तो बस ओके।
तो आज मैं सोचती रही क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, क्योंकि इसको समझ में नहीं आ रहा था। तो मैंने फटाफट से आटा लगाया गर्मा गर्म सी पूड़ियाँ तली और लंबे लंबे आलू काट के ये ज़ीरा आलू बना दिए, बिना हल्दी डाले, हरी मिर्च से ही तड़का दिया है। बहुत ही यम्मी टेस्टी बन के तैयार हुए थे। ऐसा लग रहा था कि थोड़ा ही क्यों बनाया और थोड़ा ज़्यादा बन जाता, बहुत ही अच्छा लगा था। हाय एवरीवन, गुड इवनिंग। तो अभी शाम का टाइम है और आज व्लॉग ना सुबह से सही से कर नहीं पाई थी मैं, पता है क्यों? क्योंकि ये गए थे आज अपनी ट्रेनिंग पे, तो आज सुबह खाना नहीं बनाना था, इनका नाश्ता लंच सब वही था, तो डिनर तो मुझे बनाना ही है। तो फिर मैंने ना सुबह आलू भुजिया बना ली थी, पूरी सेक ली थी, तो बच्चे और हम लोग खा लिए थे और फिर ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा काम फैला के नहीं रखा था। हालांकि आज मैंने कपड़े भी धुले थे और इनकी एक जैकेट थी जिसको मुझे हाथ से वॉश करना पड़ा था रगड़ रगड़ के, काफ़ी गंदी थी, वो धुला था। इनका जो बैग जो लेके गए थे जब वहाँ पे गए थे इलेक्शन की ड्यूटी में, तो वो बैग भी धुलना था, तो वो भी मैंने धुला था। तो वो सब मैंने कैप्चर ही नहीं किया, मुझे याद ही नहीं रहा कि मुझे ब्लॉगिंग भी करनी है, तो वो सब छूट गया। तो फिर चलो अब शाम को तो व्लॉग स्टार्ट करते हैं। मैं बनाने जा रही हूँ कढ़ी, वो भी बहुत लंबे समय बाद। और आप अब सोचेंगे कि रात में कढ़ी नहीं खाना चाहिए, लेकिन अब मैं दिन में कल बनाऊंगी तब भी ये कल चले जाएंगे ट्रेनिंग में, तो मैं सोच रही हूँ आज बना देते हैं। और जो हमारी दीदी हैं जो बीच में रहती हैं वो अब यहीं पे हैं, तो उनको कढ़ी उनकी फेवरेट है, सो मैंने सोचा चलो आज कढ़ी बना के उनको भी खिलाते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल है वो गर्म करने के लिए रख दिया है, थोड़ा सा ही लिया है। ये पकौड़ियों के लिए बेसन है वो घोल लिया है, इसमें नमक डालना बाकी है। तो सादा पकौड़ी बनाएंगे। और ये रही छाछ जो मैंने मंगाई है, अमूल मसाला छाछ। तो मुझे छाछ से यानी मट्ठे से कढ़ी बनाना बहुत अच्छा लगता है, दही से इतना अच्छा नहीं लगता है मुझे, पता नहीं क्यों। तो चलिए शुरू करते हैं डिनर बनाने की तैयारी।
बनाने के टाइम पे जब भी मैं पकौड़ी डालती थी पहले तो मुझे बहुत डर लगता था क्योंकि मेरी पकौड़ियाँ ना कभी भी सीधी सा सटीक सी नहीं बनती थी। हमेशा क्या होता है कभी टेढ़ी, कभी सांप की जैसी मुड़ जाने वाली ऐसी बन जाती थी। लेकिन अब मुझसे बनने लगी है। वो कहते हैं ना प्रैक्टिस करते रहो तो सब आ जाता है। और धीरे-धीरे शादी से पहले अगर जो काम आपको नहीं आता किचन में करने का, तो धीरे-धीरे आप सीख जाओगे अपने आप ही। <laughs> पता नहीं क्यों सभी के साथ ऐसा होता होगा। तो वही है, यहाँ पे मैंने सारी पकौड़ियाँ तल ली हैं। देखिए एक बार में मैंने इतनी सारी पकौड़ियाँ डाल ली हैं और बहुत ही परफेक्ट अच्छी पकौड़ी बनके तैयार हुई थी। तो यहाँ पे मैं आ, पकौड़ियाँ हैं उनको निकाल लूँगी। कहते हैं जब पहले के ज़माने में क्या अभी भी बहुत सारी जगह पर कहा जाता होगा कि कढ़ी बनाना सीख लो, शादी के बाद ससुराल में सबसे पहले कढ़ी बनवाई जाएगी। कढ़ी बहुत कठिन रेसिपी मानी जाती थी। अब तो मैं सोचती हूँ कि बहुत ही सबसे इजी रेसिपी है कढ़ी। हाँ, थोड़ा ध्यान देना पड़ता है, आई थिंक इसलिए उसे कठिन माना जाता होगा क्योंकि जब भी हम छाछ में या दही में बेसन को घोल के कढ़ाई में डालते हैं तो उसको फट जाने का डर रहता है। बट सबसे अच्छा तरीका पता है क्या है कि बेसन में जब भी आप जब आप घोले उसको, तब आप उसमें दही के साथ में नमक का इस्तेमाल ना करें और नमक जब कढ़ी पक जाए अच्छे से खदक जाए तब डालें, आपकी कढ़ी कभी फटेगी नहीं। और थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्योंकि उसे चलाते रहना है। ये देखिए परफेक्ट कढ़ी बनके तैयार हो गई है। आप चाहें तो ऊपर से तड़का डाल सकते हैं इसमें और लाल मिर्ची का, बट मैंने सिंपल सी बनाई है क्योंकि इसमें ऑलरेडी मैंने हरी मिर्ची और लाल मिर्ची ऐड कर रखी है। तो बस फटाफट से लगाते हैं थाली। कैसी लग रही कढ़ी? बहुत दिन बाद मैंने बनाई और खाई है, काफ़ी अच्छी लगी। ये करारी सी रोटी, ऊपर से आ, लाल मिर्ची कुटी हुई स्प्रिंकल कर दिया। ये मिर्च का अचार मेरे हस्बैंड का फेवरेट। और ये मिठाई जो दीदी है ना नीचे जो उनकी शादी है वो लेकर आई हुई थी मिठाई, तो वो एक पीस रख दे रही हूँ। तो ये लग गई हमारी डिनर की थाली। आ जाइए आप लोग भी मेरे साथ में शेयर करिएगा। अच्छा, जो मैंने आप लोगों से बात कही है कि आ, सब ज़्यादातर कहते हैं लोग कि शादी के बाद कढ़ी बनाना मतलब कढ़ी बनाना सीख लो, ससुराल में बनवाई जाएगी। ये आज भी आप लोगों के यहाँ पे आप कोई कभी सुना है, कभी किसी ने कहा है, दादी नानी किसी ने भी, मोहल्ले में भी, तो मुझसे शेयर करना अच्छा लगेगा मुझे भी। उसके बाद डिनर किया, सारा काम किया, कुछ ज़्यादा व्लॉग बनाने का मन नहीं कर रहा था। कभी-कभी होता है, मूड नहीं होता है व्लॉगिंग करने का। सो, यहाँ पर मैं जब आई तो रूम में दक्ष ये देखिए बुक लेके बैठा है। तो यहाँ पे मैंने एक इंस्टाग्राम रील भी बनाई है, आपने नहीं देखी है तो इंस्टाग्राम फॉलो करिएगा, यूट्यूबर priyanka patkar में इंस्टा आईडी है, वहाँ पर थोड़ी सी मस्ती भरी रील देखने को मिलेंगी आपको।
क्या पढ़ रहे हो? देखो ये क्या है, क्या है ये, बोलो, पढ़ो, क्या है ये बताओ।
आपने बुक की क्या हालत कर दी? दक्षु दिखाओ क्या है, दिखे नहीं दिखाओगे?
ना
इसमें क्या है, पढ़ो। कौन है ये?
ना ना।
नहीं पढ़ना। अभी तो पढ़ाई कर रहे थे तुम। ऐसे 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 सर घुमाओगे। देखो ना कैसे हो रहा है, देख लो, इतनी ज़ोर ज़ोर से ना। ना देखो, ना देखो गुस्सा अब नहीं। पता है क्यों ऐसे ही हो रहा है? सुनो, इसलिए ऐसा हो रहा है क्योंकि मम्मा ने कैमरे की लाइट भी जला दी है। अब इसे लग रहा है मम्मा कैमरे में रिकॉर्ड कर रही है, इसलिए अब नहीं दिखाना। अच्छा बाय कर दो, बाय। बाय बोलना आता है आपको तो? बाय बोलना तो आता है, बाय बोलो, बाय।
Bye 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 bye.
आ, बाय का बाबी हुई रहा है। बाबू बाय बोलो, bye bye, tata, bye
Bye.
bye bye.